हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Nokia 2.3 Android वाइल फोन में आप Adaptive Brightness सेटिंग को आप जो है Disable कैसे कर सकते हैं यानि कि Off कैसे कर सकते हैं और ये Adaptive Brightness सेटिंग जो है नीची आना है यहां पर आपको これм इभिट्टन एशन सेटिंग करना है इसके ठीक सामने जो बटन दे रखा है इससे सलेक्ट करना है तो यानि आपकी अब को इस तरीके से Disable औह जाती है अब कैसे काम करती यह मैं आपको बता देता हूं, आपके जो mobile phone का brightness होता है, brightness pointer होता है, brightness level, इसको आपको अपने हाथों से कम या जादा करना पड़ेगा, आपको अपने हाथों से ठीक है, तो यह setting जो है, ऐसे काम करती है, disable होने के बाद, लेकिन यह setting जो है, disable होने से पहले, आपका mobile phone जो है, automatic adjust करना पड़ेगा, ठीक है, यह setting जो है, इस तरह की से काम करती है, off करने के बाद, आपके Nokia 2.3 Android mobile phone में, ठीक है, अब मैं आपको इस setting को डूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं, आपके mobile phone में, इसके लिए आपको करने के है, mobile का setting page उपन करना है, setting page में सब से उपर आपको search setting का option select करना है, और यहाँ पर आपको search bar में type करना है, adaptive brightness, ठीक है, जो setting का name है, वो आपको पूरा type कर देना है, इधर, ठीक है, तो आपको नीचे की side यह adaptive brightness option show हो जाएगा, जब यह option नीचे की side पे show हो जाएगा, तो इससे आपको select कर लेना है, इससे होगा क्या, आपका mobile phone आ आपको लेकर आजाएगा, और इस setting को highlight करेगा, ठीक है, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है, इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में,